हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ireda के बारे में, IREDA के बारे में। यहाँ पर जो खबर निकल के आ रही है ना, वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है शेयर होल्डर्स के लिए या फिर जो लोग इसमें पोजीशन बनाना चाह रहे हैं कि शेयर में आने वाले टाइम में जो अभी तक की रैली थी, कुछ ऐसी ही रैली आने वाले टाइम में भी देखने को मिल सकती है। वो रिपोर्ट क्या है, वो खबर क्या है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ के साथ लेवल्स के बारे में बात करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है किसी भी स्टॉक के लिए। फिर हम वहाँ पे देखेंगे कि आखिर टारगेट क्या निकल के आ रहे हैं और इनके जो सी एम डी है उन्होंने भी कुछ बयान दिया है, उस पर भी हम यहाँ पे नज़र डालेंगे और वो बयान कितना ज़्यादा मायने रखता है, इन सारी चीज़ों पर भी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक आप जरूर देखिए, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे जो IREDA की क्लोजिंग हुई है वो आज भी तेज़ी के साथ ही हुई है। लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास की तेज़ी आज आपको यहाँ पर देखने को मिली। शेयर एक सौ बारह रुपये पर ट्रेड करते हुए नजर आया, क्लोजिंग देते हुए नजर आया। बीच में आपको यहाँ पे जब ओपन हुआ था तो ये एक सौ चौदह पंद्रह की रेंज तक भी गया था, लेकिन फिर ड्रॉप देखने को मिला। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो ड्रॉप है वो बहुत ज़्यादा नहीं था और स्टेबिलिटी शेयर में आपको देखने को मिली आज के दिन, वो भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसमें एक सेशन में लोअर सर्किट लग चुका है तो लोगों के बीच में पैनिक वाला सिचुएशन भी आया था, लेकिन शेयर अभी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोजीशन दिखा रहा है, वो सबसे अच्छी बात निकल के आती है। साथ के साथ पिछले पाँच दिनों में अगर आप यहाँ पर देखते हो, जिसमें एक दिन आपको दस परसेंट का लोअर सर्किट भी देखने को मिला था, तब भी अभी तक अगर आप यहाँ पर देखते हो साढ़े सात परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहा है। यानी कि ओवरऑल जो सिनेरियो है वो IREDA का अभी तक पॉजिटिव नज़र आता है। थोड़ा सा यहाँ पे अगर आप लॉन्ग टर्म का देखते हो, उनतीस नवंबर को ही लिस्टिंग हुई है और यहाँ से अगर आप देखोगे तो शेयर में रॉकेट ऐसी तेज़ी देखने को मिली है और लगभग सत्तासी परसेंट के रिटर्न्स बनते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी कि ओवरऑल माहौल जो है वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहा है। अब ये तो मैंने आपको रिटर्न्स के बेसिस पे दिखाया, कारोबार किस टाइप का हो रहा है वो अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे बारह दिसंबर से लेके अट्ठारह दिसंबर तक का सिनेरियो, जिसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है वो वेरी कर रही है। पंद्रह दिसंबर का अगर आप देखते हो तो forty four point eight percent था, जिस दिन दस परसेंट का लोअर सर्किट लगा था। लेकिन उसके बाद अगर आप बाकी के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो वही इक्कीस बाईस परसेंट के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज है। यानी कि आने वाले टाइम में आपको एक बिकवाली देखने को ज़रूर मिल सकती है और इस चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक पिछले कुछ ही दिनों में इतने ज़्यादा रिटर्न्स दे चुका है कि बहुत सारे लोगों का जिनका शॉर्ट टर्म का विज़न था वो डेफिनेटली यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। तो आपको इस चीज़ के लिए पहले से प्रिपेयर रहना है। साथ के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें इसके ओवरऑल अभी तक के हाई लोज के बारे में, तो ये तो आज के दिन का रेंज दिखा दिया मैंने, लेकिन 52 वीक रेंज देखो 32 रुपीज़ यानी कि बत्तीस रुपये का इसका आईपीओ प्राइस था और एक सौ तेईस रुपये तक का हाई गया है, यानी कि बेहतरीन मोमेंटम आपको यहाँ पर देखने को मिला। और बत्तीस रुपये का तो आईपीओ प्राइस था, लेकिन लिस्टिंग हुई थी आपको यहाँ पे पचास की, तो उसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि लोगों को काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न्स इसने कुछ ही दिनों के अंदर बनाकर दे दिए हैं। कुछ ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं जो अपनी पूरी लाइफ टाइम में इतने रिटर्न्स नहीं दे पाते जितने इतने यहाँ पर कुछ ही दिनों में दे दिए। अब मैं आपको न्यूज़ पर लेकर चलता हूँ यहाँ की न्यूज़ क्या निकल के आ रही है। सबसे पहले आप यहाँ पर देखो एक न्यूज़ निकल के आ रही है, I R E D A's status upgraded to Schedule A C P S E, paving the way for Navratna status. यानी कि सिंपल भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो I R E D A का जो स्टेटस है वो अपग्रेड हुआ है शेड्यूल ए C P S E में, और ये जो स्टेटस अपग्रेड हुआ है इससे लगता है कि आने वाले टाइम में ये कंपनी आपको नवरत्न कंपनी बनते हुए नज़र आ सकती है। यानी कि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो नवरत्न स्टेटस अगर किसी को मिल जाता है तो बहुत सारे प्रिविलेजेस उस कंपनी को मिलते हैं, बहुत सारा बिजनेस करने के लिए ईज हो जाता है, और जो बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होती है दूसरी कंपनीज़ को, वो नवरत्न कंपनी को नहीं करनी पड़ती। यानी कि बहुत अच्छा स्टेटस होता है जो कि आर बी एन एल को भी आपको देखने को मिला था अभी। अब इसी बीच अगर हम यहाँ पे देखें तो इनके जो सी एम डी हैं उन्होंने इसी चीज़ पर भी बात करी है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो I R E D A chief expect Navratna status soon, not worried about R E C P F C competition. यानी कि जो इनके चीफ हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं कि हमें बहुत जल्दी यहाँ से जो नवरत्न स्टेटस है वो मिलने वाला है, और जो इसको कंपेयर किया जा रहा है I R C T C से, आर ई सी से, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन से, तो इन्होंने बोला है कि हमें इस, इस चीज़ से कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है, क्योंकि जो बेसिक चीज़ें हमारी हैं, जो हमारे कंपनी का परफॉर्मेंस है, हम उस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। और अभी जब यहाँ पे नवरत्न स्टेटस मिल जाएगा तो वो भी हमें काफ़ी हद तक हेल्प करेगा आगे के बिजनेस को और ज़्यादा इनहांस एक्सपेंड करने में। आप पूरी तरीके से इनका जो बयान है वो निकल के आया है, वो पढ़ भी सकते हो। C M D Pradeep Kumar Das I I E D A जो इन्होंने यहाँ पे बोला है कि हम यहाँ पे अपनी एक्सपर्टीज शेयर करते हैं और हमें यहाँ पे जिस अकॉर्डिंग कंपटीशन की बात हो रही है, कंपैरिजन की बात हो रही है, तो लॉट ऑफ परसेप्शन गैप है हमारी इन कंपनीज़ के बीच में। अगर सितंबर बुक में देखोगे तो 77% प्राइवेट बुक नज़र आती है। इसके बाद भी जो हमारा नेट एनपीए है वो केवल फाइव परसेंट है और जिस अकॉर्डिंग चीज़ें हो रही हैं वो हमें काफ़ी ज़्यादा सूटेबिलिटी प्रोवाइड करेंगी आने वाले टाइम में। अब यहाँ पे जो और चीज़ें हैं, सौ रुपये जो बताया जा रहा है कि सौ रुपये की रेंज में मूव करेगा, did you actually see the coming in the less than one month of the your IPO, यानी कि यहाँ पे इनसे इस सारी चीज़ों के बारे में भी बात करी गई है। लेकिन हम बेसिकली यहाँ पे बात करेंगे कि आखिर जो चीज़ें हैं वो कैसे रह सकते हैं। देखो टारगेट वगैरह प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया गया है, जिसमें एक जो है थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में जाएंगे तो तीन सौ पचास रुपये तक के टारगेट है। शॉर्ट टर्म में अगर आप देखते हो तो एक सौ बीस रुपये से एक सौ चालीस रुपये के टारगेट हैं, तो वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो इसको I S C T C से भी कंपेयर किया जा रहा है, क्योंकि I S C T C भी एक ऐसा स्टॉक था जिसने I P O के बाद अपने इन्वेस्टर्स को मालामाल किया था। लेकिन आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो चीज़ें थोड़ी सी चेंज है। कल यहाँ पे I S C T C में धमाकेदार तेज़ी भी देखने को मिली थी, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखते हो तो चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि जब भी कोई I P O या कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म करती है तो उसको अपने कॉम्पिटिटर से कंपेयर करना स्टार्ट कर दिया जाता है। लेकिन मेरे ख्याल से I R E D A को कंपैरिजन अभी जो है उसमें नहीं रखना चाहिए, क्योंकि चीज़ें आपके सामने रखी हुई हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इतनी रैली के बाद भी अभी तक शेयर में केवल और केवल एक ही लोअर सर्किट लगा है और लोअर सर्किट के बाद शेयर काफ़ी मजबूती भी दिखा रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। मैंने आपके साथ जो विज़न है वो भी शेयर किया है, शॉर्ट टर्म का लॉन्ग टर्म का क्या कुछ हो सकता है वो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया, तो वो आप जाकर देख लेना, वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। टारगेट भी मैंने आपको साथ इस वीडियो में भी शेयर करें हैं, डिटेल में पुरानी वीडियो है उसमें आप जाके ज़रूर देखना। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।